नमस्कार मैं प्रीती दिकारी बिजनस हलचल में आपका स्वागत करती हूं यह दिखते हैं बिजनस वर्ड से जुड़ी कुछ खास खबरी सबसे बहुत करते हैं जियो कंपनी के नए डिवाइस जियो टैक के बारे में कॉंपेडिशन के इस दुनिया में टेलेकॉम कंपनी जियो ने सबसे सस्ता ब्लूटो ट्रैकिंग डिवाइस जियो टैक को भारत में लॉंच किया है जो कि एपल के एर टैक और सैमसंग के स्मार्ट टैक को खासा टकर दे रही है यूँ तो कंपनी वेबसाइट पर इस डिवाइस की कीमत 2199 रुपे रखी गई है पर जियो अपने कस्टमर्स को लॉंचिंग ओफर में मार्च 749 रुपे में ही दे रही है वह इसकी फीचर्स की बात करें तो जियो टैक का वेट 9.5 ग्राम है रेगुलर यूज के आईटम डूरने के अलावा ट्रेकर से यूजर्स को स्मार्टफोन को ट्रेक किया जा सकता है फोन के सालेट मोर में होने पर भी जियो टैक को डबल टैप करने से फोन की रिंग बजने लगती है आपको बता दे कि जियो टैग में रिप्लेसिबल CR2032 बैटरी दी गई है जिसकी लाइफ एक साल तक की है तो चलिए अब बात करते हैं टाटा मोटर्स के नए वेरियंट और टो सी इंजी के बारे में टाटा मोटर्स ने इंडिस्ट्री की पहली C&G टेकनोलोजी विक्सित की है वहीं कमपनी की कार और टोस आई सी इंजी में समान रखने की जगे से कोई समझाता नहीं किया गया है ये कार बेस्ट फीचर के साथ लेस होकर आती है जिसमें भोगता को प्रीमियम हैच बैक की लगसरी और पूरा आराम मिलता है और टोस आई सी इंजी की कई आधुनिक फीचर के साथ पेश किया गया है वहीं इसके वेरियंट की बात करें तो इसमें वाइस असिस्टेट इलेक्ट्रिक संरूफ, वाइरलेस चारजर और एयर प्योरिफाइंग शामिल है अगले खबर है देश की मैनिफेक्ट्रिंग से जुड़ी शानदार ग्रोध की PMI की रिपोर्ट के मताबिक पिछले 6 महिने में कमपनियों के एक्सपोर्ट में सबसे तेज विस्तार को देखा गया जो की आर्तिक स्थिती की मजबूती को दर्शाता है सेल्स में हुई बड़त ने प्रोडिक्शन, रोजगार और खरीद की मात्रा में भी मजबूती बड़त का रास्ता साफ किया मई में सप्लाइचेन की सिती में और सुधार देखने को मिला और इसके साथ ही कंपनियों ने इन्पट इन्वेंटरी में रिकॉर्ड स्टोरेज किया आपको बता दे कि ये PMI का पूरा नाम पर्चेजिंग मैनेजर इंडेक्स है जो की मैनुफेक्शरिंग सेक्टर की आर्तिक सेहत को मापने का एक इंडिकेटर देता है जिसके जरी किसी भी देश की आर्तिक स्थिति का आंकलन किया जा सकता है वहीं बात करें अगर आकड़ों की तो मैनुफेक्शरिंग PMI अप्रेल के 57.2 से बढ़कर 58.7 रही जो की 31 महीने में सबसे जादा है यह लगतार 22 मौका है जब भारत की मैनुफेक्शरिंग 50 के उपर बनी हुई है आपको बता दे कि PMI का आकड़ा अगर 50 के उपर हो तो मैनुफेक्शरिंग एक्टिविटी में विस्तार को बताता है और वहीं अगर 50 के नीचे काकड़ा हो तो manufacturing activity में कमी को दर्शाता है आज के लिए बिजनस हलचल में बस इतना ही फिर मिलते हैं बिजनस के ताजा खबरों के साथ तब तक लिए बने रहे ही जन्टीवी के साथ